Hi guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। iPhone 11 को और iPhone 12 को, जो कि मेरे पब्लिक बीटा वन के ऊपर चल रहे हैं iOS 17 के ऊपर, मैं इन दोनों का टेस्ट करने वाला हूँ, किसमें ज़्यादा स्पीड या किस तरीके की परफॉर्मेंस निकल के आती है। काइंड ऑफ एक स्पीड टेस्ट होने वाला है iPhone 11 और iPhone 12 का। चलो गाइस, इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के साथ। ये है मेरा iPhone 11 sixty four G B वाला वेरिएंट, ये है iPhone 12 one twenty eight G B वाला वेरिएंट। सो शुरू करते हैं। जैसे कि गाइस आप चेकआउट कर सकते हो, दोनों ही फ़ोन्स के बैकग्राउंड में कोई एप्लीकेशन नहीं है। सबसे पहले हम करते हैं बूटिंग टेस्ट। सो सबसे पहले मैं अपने फ़ोन को करूँगा स्विच ऑफ, दोनों ही फ़ोन्स को एक सेम टाइम के ऊपर। और यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों ही फ़ोन जो हैं ऑलमोस्ट स्विच ऑफ हो गए हैं। अभी कम्प्लीटली नहीं हुए दोनों ही फ़ोन। जब ये ग्रीन लाइन मेरे iPhone 12 की डिस्प्ले ख़राब है थोड़ी सी, जब ये हट जाएगी तो ये फ़ोन जो है स्विच ऑफ हो जाएंगे। अभी कोई भी फ़ोन टोटली स्विच ऑफ नहीं हुआ, 12 भी नहीं हुआ, मे बी अभी एक सेकेंड जो सो let's see, green line जो है रिमूव हो गई है मेरे iPhone 12 की भी और 11 भी स्विच ऑफ हो गया है। ऑन करते हैं दोनों ही फ़ोन्स को at the same time, 1 2 3 और स्टार्ट। सो let's see कि एप्पल लोगो किस फ़ोन में जल्दी ब्लिंक करके देखने को मिलेगा। ऑफकोर्स iPhone 12 में, iPhone 12 का प्रोसेसर एक जन, एक जनरेशन बड़ा है। iPhone 12 5G है। iPhone 12 में हमें बढ़िया रैम मैनेजमेंट देखने को मिलती है। एप्पल का ए I believe A fourteen chipset है iPhone 12 में। और आप देख सकते हो चुटकियों में iPhone 12 ऑन हो गया है और वॉलपेपर भी उसने शो कर दिया है। सो iPhone 11 में कम से कम हमें 4 सेकंड्स का डिले देखने को मिला। सो काइंड ऑफ स्पीड में काफ़ी फ़र्क है iPhone 12 और iPhone 11 में। सो सेम वाईफाई से कनेक्ट करेंगे अपने बोथ ऑफ द डिवाइसेस को। So just hold on, let hold on. अभी आप देख सकते हो लोडिंग जो है वेदर एप्लीकेशन की, वेदर विजिट की चल रही है। सो, कुछ ही देर में लोड हो गई हैं ये एप्लीकेशंस और वाईफाई कनेक्ट हो गया है दोनों ही फ़ोन्स में। सो वाईफाई सेम कनेक्ट हुआ है, आपको मैं दिखा दूं, अगर नहीं हुआ तो चेंज कर लेती हैं। 5G के ऊपर मैं कनेक्ट करने वाला हूं दोनों ही आईफोन्स को। Just hold on guys. Okay, so Z T E five G आप देख सकते हो दोनों ही फ़ोन्स में सेम वाईफाई कनेक्टेड है। ठीक है जी। सो शुरू करते हैं अब। सो रैम में कुछ भी एप्लीकेशंस पेंडिंग नहीं है। मैं डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस ही ओपन करूंगा because iOS 17 अभी बीटा टेस्टिंग में है। सो I don't believe कि कौन सा आईफोन बेहतर परफॉर्म कर पाएगा। सो, सबसे पहले वेदर एप्लीकेशन iPhone 12 में रन हो गई है, लेकिन ऑटोमेटिकली लोड हो गया, लेकिन इधर 11 में नहीं है। सो, शुरू करते हैं फेस टाइम वीडियो कॉल से। वीडियो कॉल नहीं, kind of app opening speed से। सो स्पीड जो है सेम थी दोनों की सेम। फ़ोटोज़ ऐप में iPhone 11 जल्दी लोड हुआ। कैमरा फोकस कौन करेगा पहले? 11 ने जल्दी फोकस किया, 12 थोड़ा डिले है। ईमेल में 12 ने थोड़ी ऐप ओपनिंग स्पीड स्लो थी, लेकिन 12 ने जल्दी लोड किया 11 के मुकाबले। नोट्स ऐप 12 में फास्ट है, रिमाइंडर्स 12 में फास्ट है, क्लॉक दोनों में सेम। नोट न्यूज़ ऐप को ओपन करते हैं, सो लोडिंग भी होगी इनकी। सो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी तक कोई भी एप्लीकेशन जो है कंटिन्यू बटन प्रेस करना पड़ा था। सो दोनों ही सेम हैं, काइंड ऑफ पहली बार ओपन की, that's why थोड़ा झेला सा हो गया था, kind of I don't know what to say.
सो एप्पल टीवी दोनों में ही ऑलमोस्ट सेम, और लोडिंग iPhone 12 में हल्की सी फास्ट, लेकिन इतना कुछ मैटर नहीं करता। सेटिंग्स सेम, और ऐप स्टोर ओपन करते हैं। I believe iPhone so iPhone 11 में जल्दी लोड हुआ, iPhone 12 में होम पेज ओपन हो रहा था, और iPhone 11 में search bar, Google sorry Apple Maps, और लोडिंग किसमें फास्ट है ऑलमोस्ट दोनों में सेम, और iPhone 12 थोड़ा सा मैप लोड करने में फास्ट है। हेल्थ ऐप 12 में फास्ट है। वॉलेट, वॉलेट जो है iPhone 12 में जल्दी ओपन हो गया। सफारी ऑलमोस्ट दोनों में application opening speed test same थी। मैसेजेस दोनों में सेम, म्यूज़िक ऐप दोनों में सेम, लोडिंग भी ऑलमोस्ट सेम टाइम पर थी। सो वेदर ऐप को ओपन करते हैं, सो देखते हैं वेदर कौन जल्दी लोड करता है। सो iPhone 12 जो है काफ़ी फास्ट, दो दो सेकंड्स का फ़र्क I believe. और स्टॉक्स में कौन लोड करेगा। और प्रीटी मच हीटिंग, हीटिंग मुझे देखने को मिल रही है दोनों ही डिवाइसेस में सेम टू सेम। और फाइंड my को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो लोडिंग जो है चल रही है अभी भी। ऑलमोस्ट दोनों ही डिवाइसेस की स्पीड स्लो सेम थी, काइंड ऑफ वो वेरिएशन इसलिए था कि कंटिन्यू बटन्स या अलाउ करनी पड़ी परमिशंस की। सो, यहाँ पर होम ऐप भी सेम है। So default applications almost same है, लेकिन जो कुछ ही एप्लीकेशंस में फ़र्क आ रहा है वो थोड़ा बहुत फ़र्क है। कभी कभी कोई ऐप iPhone 11 में तेज़ खुलती है, कभी कभी कोई ऐप iPhone 12 में। मोस्ट ऑफ द केसेस में 12 थोड़ा ज़्यादा फास्ट है, because आप जानते ही हो कि एक तरह से नया प्रोसेसर, नई रैम, सब कुछ नया और जनरेशन नया फ़ोन है, तो फास्ट ऑफ कोर्स होगा ही। सो, आप देख सकते हो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस जो हैं एट एट सेम टाइम पर ओपन हो रही हैं, कुछ भी वेरिएशन नहीं है। लेकिन जब डेटा लोड करने की बात आती है तो iPhone 12 थोड़ा सा फास्ट देखने को मिल रहा है मेरे को। सो लास्ट एप्लीकेशन ओपन करते हैं यूट्यूब एप्लीकेशन को, और कौन सी वीडियो जल्दी ओपन लोड होगी वो चेक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट जो है ऐप ओपनिंग स्पीड का 12 में फास्ट थी और डेटा जो है जल्दी लोड हो गया 11 में। So both of the devices are performing almost same, लेकिन फिर भी 19-20 का फ़र्क है। लेकिन वो फ़र्क जो है वो कम से कम जो है मैक्सिमम एक दो सेटिंग्स का है, जो कि इतना ज़्यादा वेरिएशन क्रिएट नहीं करता। सो iPhone 12 और iPhone 11 में इतना ह्यूज डिफरेंस नहीं है कि आपको काइंड ऑफ नोटिसेबल हो। सो, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप iOS 16 अभी अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हो iOS 17, सो आप कर सकते हो। और अगर आपके पास प्राइमरी डिवाइस है एक ही सिंगल, सो अगर आप वेट करना चाहते हो बिल्कुल भी अपने डिवाइस के साथ रिस्क नहीं ले सकते, सो आप ना करो iOS 17 update install. So this was the video for both of the devices. I hope guys आपको स्पीड टेस्ट या कंपैरिजन देखने में मज़ा आया होगा। अगर आप इसी तरह की और वीडियोस देखना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में बता दो किस फ़ोन की देखना चाहते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। So this was the video. I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching guys, thank you so much.